अस्सलाम वालेकुम आज हम लाए हैं आपके लिए paneer ke pakode। तो paneer के और आलू के pakode ये बनकर बहुत ही अच्छे और मज़ेदार स्वादिष्ट होते हैं। इनको बनाने के लिए चलिए हमको क्या लेना है। यहाँ पर हमने paneer लिया है एक कटोरी, इसको हमने क्रम में बना लिया है। और यहाँ पर हमने लिए हैं तीन उबले हुए आलू, जिनको हमने ग्रेट लिया है। यहाँ पर हम छोटे ग्रेटे से ही ग्रेट रहे हैं और ये हमारे आलू ग्रेट कर अच्छे से तैयार हो गए। अब हम paneer में अपने मैश किए हुए आलू को मिला लेंगे और यहाँ पर हमने लिया है एक बड़े साइज़ का प्याज, जिसको हमने फाइनली चॉप कर लिया है और उसको भी हम इसमें ऐड कर देंगे। और यहाँ पर लिए हमने एक चम्मच कुटी लाल मिर्च। और यहाँ पर हमने लिए है एक हरी मिर्च बारीक कटी हुई। और यहाँ पर एक नींबू का रस हमने निकाल लिया था, वो भी हमने इसमें ऐड कर दिया है। और यहाँ पर हम लेंगे स्वाद अनुसार नमक। अब यहाँ पर बहुत से लोग सब्जियाँ भी मिलाते हैं, लेकिन हमने कोई सब्ज़ी नहीं मिलाई है, इसलिए हम ऐसे ही paneer और आलू के pakode बनाएंगे। तो इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब ये हमारा बहुत नम सा लग रहा है, तो इसमें हम डालेंगे दो चम्मच बेसन। आप बेसन की जगह ब्रेड क्रम्स भी डाल सकते हैं और सूजी भी डाल सकते हैं, चावल का आटा भी डाल सकते हैं, लेकिन हमने यहाँ पर बेसन लिया है। तो अब हमारा ये मिश्रण अच्छे से बनकर रेडी हो चुका है। तो इसको हम अपने हाथ पर पानी लगाकर अच्छे से इसके हम गोले तैयार कर लेंगे। और हमने गैस पर रखी है एक कढ़ाई, वहाँ पर हमने तेल गरम होने के लिए रखा है। और यहाँ पर हमारे गोले बनकर जब हम गोले बना रहे हैं, इसी तरीके से हम सारे मिश्रण के गोले बनाकर तैयार कर लेंगे। ये सब हमने गोले बना लिए हैं। अब हमारा तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हम उसमें फ्राई होने के लिए डाल देंगे और हमारी गैस मीडियम फ्लेम पर होना चाहिए। तेल हमारा अच्छे से गर्म होने के बाद हम गैस को मीडियम फ्लेम पर ही तलेंगे।
तो हमारे ये paneer aalu ke pakode बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही सॉफ्ट होते हैं और खाने में बहुत ही टेस्टी होते हैं। इनको एक बार ट्राई ज़रूर करें। ये ज़रूरी नहीं कि आप बाज़ार से भी पनीर ले आएँ, आपके यहाँ कभी दूध फट जाए तो उस दूध से भी आप paneer ke pakode बना सकते हैं। तो ये देखिए हमारे कितने अच्छे paneer ke pakode बनकर तैयार हो चुके हैं। तो देखिए हम आपको एक तोड़ के भी दिखाते हैं कि अंदर से कितने सॉफ्ट और जूसी हैं और यही और ये खाने में बहुत ही टेस्टी भी हैं। तो ये हमारे paneer और aalu ke pakode बनकर बिल्कुल रेडी हैं। इनको हरी चटनी या लाल चटनी के साथ सर्व करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।